Hi guys, welcome back to another video of Koshin 4u. I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं pi network के बारे में और आज आप सभी के लिए बहुत सारे इंफॉर्मेटिव अपडेट्स आ चुके हैं। सबसे पहले हाईलाइट्स को कवर करते हैं। pi ब्राउजर के अंदर नए फीचर्स आ चुके हैं, प्रमोशंस, मीटिंग, इवेंट्स को लेकर अपडेट आ चुका है। पाईचेन मॉल पे बैलेंस पे का जो फंक्शन है अब लाइव हो चुका है और आप इजीली पेमेंट कर सकते हो। और उसके साथ pi आईसीओज और pi की सप्लाई को लेके भी अपडेट आ चुका है और उसके साथ ट्विटर पे भी pi network ट्रेंड करता हुआ देखने को मिल रहा है और बहुत सारे लोगों को स्टेप एट डिले देखने को मिलता है, प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है, मैनेट माइग्रेशन को लेके अपडेट है और सारी की सारी जानकारी आज की वीडियो के अंदर आप सभी को मिलने वाली है। तो वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ एंड हम चलते हैं अपने फर्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों यहाँ पे हमारा फर्स्ट अपडेट आ चुका है pi ब्राउजर की तरफ से और बताया जा Pi Core team has considered updating Pi browser or deploying some new features everyone will see soon. So basically यहाँ पे बहुत सारे और pi network features enable करने वाला है अपने pi ब्राउजर के अंदर। रिसेंटली आपने फायर साइड यहाँ पे देखा है, केवाईसी आपने देखा है और उसके साथ ब्लॉकचेन्स को लेके भी है। आपको यहाँ पे एनएफटी भी देखने को मिलेगा, एक्सचेंजेस भी देखने को मिलेगा और भी बहुत सारी यहाँ पे एप्लीकेशन और नए नए फीचर्स आप सभी को देखने को मिलने वाले हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि वियतनाम की तरफ से आ चुका है। यहां पे बताया जा रहा है pioneers gathering in Vietnam have become the norm and the influence Pi network has gradually opened up the Southeast Asian market and the main target of Pi. Basically Vietnam के अंदर अभी pi network का जो प्रमोशन है बहुत ही ज़ोरों शोरों से स्टार्ट हो चुका है। बारह जून, तेरह जून, पंद्रह जून, इस तरीके से हर एक डेट को अलग-अलग कंट्रीज़ के अंदर प्रमोशन स्टार्ट हो चुके हैं। एडवर्टाइजमेंट, मीटिंग, कॉन्फ्रेंसेस हमें देखने को मिलते हैं। जैसा कि आप इस वाली फुटेज के अंदर देख सकते हो किस तरीके से सभी लोग pi को माइन करते हुए दिखाई दे रहे हैं और उसके साथ सभी लोग इसको पॉजिटिवली वे में सपोर्ट भी करते हुए देखने को मिलते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा क्रेजी है। और इस महीने आप सभी को पहले के महीने से ज़्यादा से ज़्यादा अपडेट्स देखने को मिलने वाले हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि पाईचेन इंटरनेशनल की तरफ से आ चुका है। यहाँ पे बताया जा रहा है big announcement, the balance pay function is now live on PiChain mall. Basically जो बैलेंस पे फंक्शन था जो कुछ दिनों पहले बात की जा रही थी वो फाइनली अब लाइव हो चुका है। Even if you have not completed KYC और माइग्रेशन, अगर आपने केवाईसी और माइग्रेशन कंप्लीट नहीं किया तो फिर भी आप यूज़ कर सकते हो pi को यहाँ पे और अर्निंग कर सकते हो और शॉप कर सकते हो अमेजिंग प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज, वो भी पीसीएम पाईचेन मॉल से, चाहे आप किसी भी कंट्री से बिलोंग क्यों ना करते हो। Get ready to unleash the full potential of Pi. और आप सभी को अब यहाँ पे मज़ा आने वाला है क्योंकि यहाँ पे आप सभी को मैक्सिमम डेली ऑर्डर लिमिट जो है दस के आसपास देखने को मिलेगी। मतलब कि यहाँ पे आप अच्छे से अच्छे प्रोडक्ट्स को भी बुक कर सकते हो। So go ahead and include in the your favourite item with the confidence और आप चाहे जो भी प्रोडक्ट बुक करना चाहते हो बुक कर सकते हो और आप सभी को सारी लिमिटलेस पॉसिबिलिटीज़ देखने को मिलेगी। मतलब पहले क्या था, एक लिमिट थी पेमेंट्स को लेके, बट अभी कोई लिमिट नहीं है, तो आप इजीली बाइंग एंड सेलिंग कर सकते हो और आप अपना फीडबैक भी दे सकते हो किस तरीके से प्रोडक्ट्स आप सभी को देखने को मिलता है। तो ये सारी चीज़ें भी यहाँ पे बताई जा रही है और इस टाइप का कुछ इंटरफेस आप सभी को देखने को मिलेगा। जैसा कि पहले आ, pi वॉलेट पे करके था, तो यहाँ पे अब बैलेंस पे करके भी एक ऑप्शन देखने को मिलता है और सिंपली आप इस पे पे कर सकते हो और आपकी जो पेमेंट है कुछ ही सेकंडों के अंदर यहाँ से वेरीफाई हो जाती है। तो कहीं ना कहीं pi network हर एक एंगल में, चाहे फाइनेंशियली बात करें, पेमेंट रिलेटेड बात करें, मैनेज को लेके बात करें, माइग्रेशंस को लेके बात करें, हर तरीके से काम कर रहा है। एंड गाइस अब हम बात करते हैं pi network की सप्लाई के बारे में और pi आईसीओस के बारे में क्या बताया जा रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे बताया जा रहा है the token distribution of Pi demonstrate that the Pi network does not have any allocation for ICOs। यहाँ पे साफ-साफ आप सभी को दिखाया जा रहा है और बताया जा रहा है कि pi network अभी कोई भी आईसीओ के अंदर परफॉर्म नहीं करता, इनिशियल कॉइन ऑफरिंग के अंदर कोई भी परफॉर्मेंस नहीं करता। और यहाँ पे उसके साथ बताया जा रहा है and does not engage in any form of community fundraising through the Pi sale. Basically यहाँ पे कोई भी ये फंड भी रिलीज नहीं कर रहा है या फंड भी सेल के थ्रू नहीं ले रहा। कहने का मतलब ये है कि अभी के टाइम में क्या हो रहा है, बहुत सारी जगह पे pi आईसीओस करके एज अ ऑन कर दिया गया है और उसके साथ वहां से सेल्स ली जा रही है और फंड को रेज किया जा रहा है। बेसिकली ये सारी चीज़ें स्कैमर्स कर रहे हैं, जिसके थ्रू क्या हो रहा है, उनको इनकम जनरेट हो रही है pi के फेस वैल्यू से। तो आप सभी ये कभी भी यकीन मत करना कि pi का आईसीओ आ चुका है। अभी pi ने कोई भी आईसीओ का एलोकेशंस और कोई भी चीज़ें बताई नहीं है, जैसा कि मैंने यहाँ पे आप सभी को कवर किया है। और उसके साथ यहाँ पे और भी चीज़ों की बात की जा रही है। Pi coin can be mined for free. अभी pi coin जो है फ्री में माइन किया जा रहा है by contributing to the ecosystem. Therefore the price of Pi determined by the community holding Pi coin. और अभी pi का कोई भी एज अ प्राइस को फिक्स नहीं किया गया। जो भी pi की कम्युनिटी है, जो भी ऑर्गेनाइजेशन है, इंडिविजुअली हर एक कंट्रीज़ के अंदर आप सभी pi network के बार्टर सिस्टम को देखते रहते हो, जो कि अलग-अलग कंट्रीज़ के अंदर पेमेंट होती रहती है। तो ये कोई एक्चुअल फिक्स अमाउंट अभी तक नहीं है। और यहाँ पे pi सप्लाई को लेके एक पाई चार्ट शेयर किया जा रहा है। जैसा कि आप सभी देखोगे जो कोर टीम है ट्वेंटी परसेंट है और pi टोकन डिस्ट्रीब्यूशन की हम बात करें, कम्युनिटीज़ की हम बात करें, तो वो एट्टी परसेंट हमें देखने को मिलता है। और आने वाले टाइम के अंदर आप सभी को pi बहुत अच्छा फ्यूचर में वैल्यू और रेट प्रोवाइड करके देने वाला है, जैसा कि इसके अंदर बताया जा रहा है। और उसके साथ यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ की बात की जा रही है।
जो कि pi टू डे है, जो कि 28 जून को हमें देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे एक्सेप्टेशंस लगाई जा रही है कि उस दिन हमें ओपन मैनेट या pi की लॉन्चिंग देखने को मिल सकती है। और जो दूसरी चीज़ बताई जा रही है इंक्रीज्ड pi coin वैल्यू, और वहाँ पे pi की जो कॉइन की वैल्यू होगी वो भी इंक्रीज करेगी। और उसके साथ यहाँ पे आप सभी को एक्सपेंडेड फंक्शनैलिटी, मतलब अलग अलग तरीके से इसकी जो टेक्नोलॉजीज है, जैसे एनएफटी की बात करें, मेटावर्स की बात करें या गेमिंग की हम बात करें, डाओ की बात करें, हर जगह पर आप सभी को ये देखने को मिलेगा। Broader adoption and community recognition, तो यहाँ पे बेसिकली ब्रॉडर एडॉप्शन के अंदर ग्लोबल लेवल पे इसकी हम बार्टर सिस्टम की बात करते हैं, एक्सचेंजेस की बात करते हैं, वो सब देखने को मिलेगा। और बड़ी बड़ी जितनी भी एमएनसीज है, जितनी भी कंपनीज हैं, उन सभी के साथ इसका हमें कोलेब्रेशन और पार्टनरशिप भी देखने को मिलेगा, जैसा कि कुछ कंपनीज के साथ हम देख भी चुके हैं। एंड गाइस अब हम बात करते हैं मैनेट माइग्रेशन को लेके और एट स्टेप जो प्रॉब्लम है, जो डिले हो रहा है, बेसिकली क्यों हो रहा है। यहाँ पे बताया जा रहा है mainnet migration taking longer than accepted, जैसा कि हमने जो सोचा था उससे कहीं ज़्यादा यहाँ पे टाइम लिया जा रहा है। There are a few reasons why step eight may be delay, और यहाँ पे कुछ रीजंस बताए जा रहे हैं जिसकी वजह से स्टेप जो एट है बहुत सारे पायनियर्स का डिले हो रहा है। Check out our helpful information to troubleshoot the issue and get back on track. यहाँ पे कुछ आप सभी को सोल्यूशंस बताए जा रहे हैं जिसके थ्रू आप इन सभी प्रॉब्लम्स को इजीली सॉर्ट आउट कर सकते हो। तो बेसिकली हम पहले पॉइंट की बात करते हैं, कंफर्मिंग योर वॉलेट। यहाँ पे बेसिकली वॉलेट को लेके बात की जा रही है। A check is perform that verify the pioneer has confirmed a wallet for migration. यहाँ पे जो एज अ पायनियर है वो वेरीफाई करेगा परफॉर्मेंस को कि क्या चल रहा है उसके वॉलेट माइग्रेशंस को लेके। That is not confirmed step three, जिसने कि स्टेप थ्री कंफर्म नहीं किया होगा बाय अनदर पायनियर, दूसरे पायनियर के through. If the pioneer is using a wallet, अगर वो पायनियर यूज कर रहा होगा wallet address that is confirmed by another pioneer, जो कि कंफर्म हो चुका है अनदर पायनियर के थ्रू, तो then the transfer is blocked. और ऐसी कोई सिचुएशन होती है तो जो ट्रांसफ़र होता है, जो बैलेंसिंग का ट्रांसफ़र आप करते हो, वो ब्लॉक हो जाएगी until the pioneer confirm a wallet only they have confirm. तो बेसिकली ये है कि आप मान के चलो आप रियल पायनियर हो और आपका ही अकाउंट है वो, तो आप प्रॉपर कंफर्मेशन नहीं करते तो आपका अकाउंट के अंदर कोई भी ट्रांजैक्शन देखने को नहीं मिलेगी। ऐसा नहीं है कि कोई और दूसरा मतलब आपके कंफर्मेशन पे ये सारी चीज़ें कर देगा। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे बताया जा रहा है। और जो दूसरी चीज़ है large amount, large amount basically क्या है, आप सभी के बैलेंस की बात की जा रही है। This city is delaying the automatic migration of large balance and will be transferring these balances manually for safety reasons. और यहाँ पे जो बैलेंसेस हैं वो कुछ सेफ्टी रीजंस के थ्रू एज अ ट्रांसफरिंग किए जाते हैं, भेजे जाते हैं। There is not a Timeline at the moment, और यहाँ पे कोई टाइमलाइन, कोई समय देखने को आपको नहीं मिलता। When the large balance migration will occur, जैसे ही वो लार्ज बैलेंस माइग्रेशन होता है। एडिशनल चेक्स के अंदर यहाँ पे बात की जा रही है जो कि चेक करना पड़ता है। There are additional checks prior to mainnet transfer even after all items on the check list are checked. जितने भी एडिशनल चेक्स हैं मैनेट ट्रांसफ़र करने के लिए और जितने भी आइटम्स होते हैं उसको चेकलिस्ट के अंदर चेक किया जाता है, देखा जाता है, including additional sanctional checks and KYC status revolution. यहाँ पे जो केवाईसी स्टेटस होता है वो देखते हैं और सैंक्शनल चेक्स को भी देखते हैं वैलिडेट करने के लिए, ठीक है। और उसके साथ बताया जा रहा है if a pioneer is identified by such of checks as needed further review, और जिस तरीके से जो चीज़ें उनको चाहिए उस हिसाब से वेरीफाइड हो जाता है, आइडेंटिफाई हो जाता है, तो बेसिकली इसको रिव्यू किया जाता है अलग केसेस के लिए। और आप सभी का जो स्टेटस होता है वो बेसिकली यहाँ पर रिजल्ट के लिए, मतलब फाइनल चेक के लिए रिलीज कर दिया जाता है, देन वो ईजिली रिव्यू के बाद कंप्लीट हो जाता है। If you have been waiting, it's likely that you are in one of these group. Please continue to patient as the core team works to comply the regulations. यहाँ पे अगर आपकी ये सेम प्रॉब्लम्स हैं माइग्रेशंस को लेके, स्टेप 8 को लेके, तो आपको टेंशन नहीं लेनी। ये जो ग्रुप है, मतलब सेम प्रॉब्लम है तो इनका एक ग्रुप बनाया गया है और इसकी जो प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन है या जो प्रॉपर कोर टीम है इस चीज़ पे काम कर रही है और इसका रेगुलेशन निकालेगी। KYC requirement and Pi policies protect the Pi network health and security. और जो केवाईसी रिक्वायरमेंट है ये भी चाहिए, उसके साथ इनकी जो पॉलिसीज़ वगैरह हैं वो एक तरीके से प्रोटेक्ट करेंगी pi की सिक्योरिटी को लेके, मतलब जितने भी आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड करते हो या जो भी आपका डेटा है, जो भी पर्सनल चीज़ें हैं, सारी आपकी सेफ रहने वाली है। And ensure as much as possible that the real pioneer can safely ensure their Pi. और सेफली तरीके से आप अपने pi को माइन भी कर सकते हो और सेफली तरीके से आप माइग्रेशन कर सकते हो। बट यहाँ पे जो प्रॉब्लम आ रही है उसकी प्रॉब्लम का यहाँ पे खुद उन्होंने बोला है इस ट्रबल शूट को हम सॉल्व करेंगे। सो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर यही था। आई होप आपको समझ में आया होगा। अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नए सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे जरूर प्रेस कर देना। आज के लिए इतना, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।